दोस्तों, कुछ दिनों पहले मैंने टॉक्सिक लोगों पर, टॉक्सिक रिलेशनशिप्स पर कुछ वीडियोस बनाई थी, समझाया था कैसे डील करना है। तो बहुत से मैसेज मेरे पास आए, लोगों ने पूछा, लोगों ने कहा कि भैया और ऐसी वीडियोस बनाओ और डिटेल में इस टॉपिक को डिस्कस करो। तो मुझे इस बात का एहसास हुआ कि बहुत सारे लोग इन चीज़ों से डील कर रहे हैं, तो मैं इस टॉपिक को कवर करता रहूँगा, नई नई बातें बताता रहूँगा। आज भी मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊँगा जिनसे आपको ऐसे टॉक्सिक रिलेशनशिप से डील करने में मदद मिलेगी, आप स्ट्रांग रह पाओगे, आगे बढ़ पाओगे, उनका सामना कर पाओगे। दोस्तों, जो भी आपके जीवन में टॉक्सिक लोग हैं ना, नेगेटिव लोग हैं, नार्सिसिस्ट लोग हैं, जो आपको इंसल्ट करते हैं, कंसिस्टेंटली आपका बुरा चाहते हैं, आपको अब्यूज़ करते हैं, आपको अपने आगे कुछ नहीं समझते, आपको ऐसे लोगों से बात करना, हंसी मजाक वाली बात करना, पर्सनल बातें करना, अपनी लाइफ को शेयर करना बंद करना पड़ेगा। कम से कम पॉइंट टू पॉइंट की बात करनी है, फालतू बात कोई नहीं करनी। उनके मन में अपने लिए थोड़ा सा डर जगाना है। बार बार ये नहीं बोलना कि मैं तुझे ये कर दूंगा, मैं तुझे वो कर दूंगा, ये नहीं बोलना। इससे डर नहीं जागेगा, इससे और वो निडर हो जाएंगे। कम शब्दों में जब वो आपकी बाउंड्री क्रॉस करने की कोशिश करें, उन्हें वार्निंग दे देनी है कि इसका अंजाम बुरा होगा। कम से कम शब्दों में, गाली गलौच नहीं करनी, सिर्फ वार्निंग देनी है। और उसके बाद भी वो इंसान नहीं सुनता तो आपको नेसेसरीली जरूर एक्शन लेना है, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो माता पिता क्यों ना हो, दोस्त क्यों ना हो, पति पत्नी क्यों ना हो, बॉस क्यों ना हो। कम शब्दों में वार्निंग देनी है, वार्निंग को नहीं सुन के फिर से वो हरकत करते हैं, एक्शन लेना है, फैसले लेने हैं, कड़े फैसले लेने हैं। उस इंसान से और दूर हो जाना है, कंप्लेंट कर देनी है, उनको एक्सपोज करना है। थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखो, फालतू बात मत करो, कम से कम बात करो, कम से कम डीलिंग रखो। जहां जरा सी भी आपकी बाउंड्री क्रॉस करने की कोशिश करें, वार्निंग दे दो, और वार्निंग की ना सुने तो एक्शन जरूर लेना है। अब इस चीज के दो नुकसान हैं, एक तो लोग आपसे थोड़ा सा दूर रहेंगे, पर मैं ही मानता हूं कि ऐसे टॉक्सिक गलत लोग, नेगेटिव लोग आपसे दूर रहे तो आपके लिए ज्यादा बेहतर है। ऐसे लोगों से अकेले रहना बेहतर है, तो वो थोड़ा डर भी रहे हैं, दूर भी हो रहे हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छा है। दूसरा डर है अपना कोई नुकसान ना हो जाए, जैसे मेरी नौकरी ना चली जाए, डिवोर्स ना हो जाए। तो दोस्तों, बजाय सालों साल घुट घुट कर जीने के, नरक काटने के, दिन भर रोने के, डिप्रेशन में पड़ जाने के, एंजाइटी में पड़ जाने के, आज ही स्ट्रांग बन के रहो तो ज्यादा अच्छा है। अंजाम तो बुरा है ही, लेकिन पूरे जीवन बुरा ना हो, एक पल का झटका जरूर लग जाए। तो डरना बिल्कुल भी नहीं है, अप फ्रंट रहना है, क्लियर रहना है, कम शब्दों में अपनी बात कह देनी है, क्लियर कर देनी है।
दोस्तों, हमेशा हम्बल रहो, सबकी इज्जत करो, सबसे प्यार करो, लोगों को समझो। लेकिन जिस पल आप डिफेंसिव मोड पे आ जाओ, जब कोई इंसान आपकी बाउंड्री क्रॉस कर रहा है, आपके प्रति अग्रेसिव हो गया, आपके साथ गलत कर रहा है, जब आपने अगर डिफेंस नहीं किया तो वो आपको चोट पहुंचा देगा। उस पोजीशन पे आके आपको अग्रेसिव हो जाना है। Aggression is the best way of defence. उस समय आपने नहीं सोचना, उस समय उनको कैड़ा कड़क जवाब देना है। वार्निंग से, कंप्लेंट से नहीं समझ रहे तो उन्हीं के शब्दों में उनको जवाब दो, पब्लिकली जवाब दो। फिर डरने की जरूरत नहीं है। डर के इंसान का कभी भला नहीं होता, सिर्फ नुकसान ही होता है। इंसान कायर बनता है, कायरता वाला एक घटिया जीवन जीता है। तो कायर नहीं बनना, चाहे कुछ बहुत बड़ा खो दो, कायरता से नहीं जीना। जीना इज्जत के साथ है, स्ट्रांग बन के जीना है, निडर बन के जीना है। तो जब तक डिफेंसिव नहीं होते, लोगों की इज्जत करो, सम्मान करो, प्यार करो, झुक के जियो, एक फल लदे पेड़ की तरह। जिस पल कोई भी आपको डिफेंसिव मोड पे ले आता है, इतना अग्रेसिव बन जाता है, गलत करता है, उस समय अग्रेसिव बन के अपने गेम को खेलो। जिस पल भी कोई इंसान आपको गलत बात बोलता है, जलालत वाली बात बोलता है, आपको गाली देता है, बदतमीजी करता है, नीचा दिखाता है, कोई भी इस तरीके की गलत बात जब भी कोई आपको बोलता है ना, कुछ पल के लिए उसको घूरो, चाहे वो कितनी ही पावरफुल पोजीशन पे हो, आपका बॉस हो, कोई भी हो, कुछ पल के लिए उसको घूरो, घूरते चले जाओ। उसको ये एहसास दिलाओ कि आप उससे डरते नहीं हो, ये बात आपको सही नहीं लगी है, आप एक्शन मोड में आने वाले हो, कुछ बुरा हो सकता है, घूरते रहो। उनको ये एहसास हो जाना चाहिए कि उनकी दवाई उनको डबल डोज मिल जाएगी। और उसके बाद क्लियरली बोल दो, आगे से इस तरीके का कोई भी शब्द मेरे लिए आपको इस्तेमाल नहीं करना, चाहे वो आपका पति पत्नी हो, बॉस हो, सास ससुर हो, माता पिता हो। गाली गलौज, बदतमीजी, गंदे शब्द किसी से नहीं लेने, मारपीट किसी से नहीं लेनी। घूर के कम शब्दों में बोल दो कि आगे से ये गलती ना हो जाए, परिणाम आपको बहुत खराब भुगतने पड़ेंगे। ये नहीं कि सीधा मारपीट कर रहे हो, गाली दे रहे हो, ऐसा आपको नहीं करना। स्ट्रांग इंसान ऐसे नहीं होते, सेल्फ कंट्रोल कम होता है जो इंसान ऐसी हरकत करते हैं। आपको एक कड़क क्लियर कुछ देर घूरने के बाद वार्निंग दे देनी है, उसके बाद वो इंसान नहीं मानता तो एक्शन ले लेना है। इतना गैप जरूर देना है, क्लियर वार्निंग जरूर देनी है। इससे आपकी पर्सनैलिटी उभर के आती है, आप एक स्ट्रांग इंसान बनते हो और दूसरे इंसान को संभलने का, बैकआउट करने का, अपनी गलती का एहसास करने का मौका मिल जाता है। क्योंकि कई बार दूसरे लोग इतने मजबूत, इतने मैच्योर नहीं होते, भाव में बह जाते हैं, तो वो लोग संभल जाएंगे। उसके बाद भी वो इंसान नहीं संभल रहा है तो फिर उसको संभलवाना पड़ेगा।
अक्सर क्या होता है, ज़्यादातर लोग अब्यूसिव मैरिजेस में अब्यूसिव पेरेंट्स के साथ इसलिए रहते हैं क्योंकि वो अकेला होने से डरते हैं। मैं अकेला पड़ जाऊँगा, मेरा क्या होगा। और इस वजह से पूरा जीवन नरक काट के डिप्रेशन में इलाज करवा करवा के नरक की तरह उस जीवन को जी लेते हैं। दोस्तों, अकेले होने से डरना छोड़ दो, अकेले पड़ने से डरना छोड़ दो। अगर आपकी किस्मत में अकेला होना लिखा है तो किसी इंसान की मृत्यु भी हो सकती है, कोई इंसान आपको डिच भी कर सकता है, धक्का दे के निकाल भी सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो इससे अच्छा अपनी इज्जत को मेंटेन करते हुए, सेल्फ रिस्पेक्ट को मेंटेन करते हुए, अपनी पर्सनैलिटी को रिटेन करते हुए अकेले पड़ जाओ। बहुत सारे मैसेज मेरे पास आते हैं जहां पे एक लड़की घुट घुट के, पिट पिट के, सुबह शाम पिट के, डंडे खा के इसलिए जी रही है क्योंकि वो अकेले होने से डरती है। मैं ये समझता हूं कि एक आश्रम में रह लो, दो रोटी मिल जाएगी, लेकिन पिट पिट के गालियां खा खा के उस शराबी इंसान से, उस गलत इंसान से जीने से अच्छा है कि अकेले रह लो। ऐसे मत जियो। यह जीवन सबसे खराब जीवन है। अकेले रहने का जीवन खराब नहीं है, कम पैसे में रहने का जीवन खराब नहीं है। सबसे खराब, सबसे निम्न स्तर का जीवन यह है किसी की मारपीट को, बदसलूकी को, मिसबिहेवियर को कंसिस्टेंटली पूरे जीवन सहते रहना। तो अकेले पड़ने से डरना छोड़ दो, इतना स्ट्रांग खुद को बना लो, उस डर को निकाल के लाइफ को जियो। यह नहीं कह रहा कि अग्रेसिव बन जाओ, पर उस डर को निकाल दो ताकि कोई आपके साथ बहुत गलत ना कर पाए। बहुत गलत कर रहा है तो उसको एक करारा जवाब मिल जाए। He must get the taste of his medicine और she must get the taste of her medicine. इस डर को तो मन से निकालना पड़ेगा, वरना जीवन भर टॉक्सिक लोगों के साथ आपको जीना पड़ेगा, उनकी टॉक्सिसिटी को सहना पड़ेगा, ABUSE को, मिसबिहेवियर को सहना पड़ेगा। और इतने कमजोर अगर आप बनोगे तो आपको ज्यादातर लोग भी ऐसे ही मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों ज्यादातर लोग आपको स्लेव, अपना गुलाम बनाना चाहते हैं। उनकी मंशा ही यही है कि एक इंसान मेरा गुलाम बन के जिए, मेरी गालियां सुने, मेरी ठोकरें खाए, मेरी मार सहे, मेरे पैर छुए, ऐसा इंसान सबको चाहिए। और अगर आप जीवन से डरोगे, अकेलेपन से डरोगे, उनको खोने से इतना डरोगे, तो ऐसे ही इंसान आप बन जाओगे। तो हमेशा उस इंसान को यह डर होना चाहिए कि वो आपको खो सकता है, कि आपकी एक लिमिट है, वो पार हो गई तो आप चले जाओगे। ये डर अगर उस इंसान के मन में रहेगा तो वो अपनी बाउंड्री और आपकी बाउंड्री सेट करके रखेगा। दोस्तों, किसी ने मिसबिहेव करा, आपको गंदे ताने दिए हैं, गंदे शब्दों का प्रयोग किया है, गालियां दी हैं, मारपीट की है, उस इंसान को एक रिजल्ट दिखना चाहिए, एक लॉन्ग टर्म रिजल्ट दिखना चाहिए। ये नहीं कि कल मारपीट हुई, आज माफी मांग के नॉर्मल जीवन जी रहे हो, ऐसा नहीं।
उसने आपको गाली गलौज करी तो लंबे समय तक परिणाम उसको भुगतने पड़ेंगे, कुछ महीनों तक तो भुगतना पड़ेगा। उससे दूर आपको रहना पड़ेगा, चाहे वो माफी मांग ले, खुद के लिए टाइम जरूर लेना है। एक सेकंड में माफ नहीं कर देना कि आप माफ करने को तैयार बैठे थे, क्योंकि अगर आपने एक क्षण में उसको माफ कर दिया, उसको एक सबक मिल जाएगा कि मैं आगे चाहे जो भी कर लूं, जरा सी माफी मांगूंगा, माफी मिल जाएगी। उसको यह सबक मिलना चाहिए कि मैंने अगर कोई ऐसी गलती कर दी तो आसानी से माफी नहीं मिलेगी, मामला बहुत आगे तक जाएगा। यह डर उस इंसान के मन में होना चाहिए। तो लंबे समय तक अगर ऐसी कोई हरकत, गलत हरकत कोई इंसान आपके साथ कर रहा है, चाहे माँ बाप भी आपको गंदे गंदे अभद्र शब्दों से जलील कर रहे हो, उनको लंबे समय तक इसका रिजल्ट दिखना चाहिए कि आप उनकी तरफ बदल गए हो। और जब तक आपने उनको कुछ समय तक इवेल्युएट नहीं कर लिया, उनमें आए बदलावों को, पॉजिटिव बदलावों को, आपने सही नहीं होना। दोस्तों, ये टिप मैं इन जनरल दूंगा। ज्यादातर लोगों से ना बहुत नजदीक मत जाओ। जैसे लोग क्या गंदे जोक शेयर कर लेते हैं, पर्सनल बातें बोल देते हैं, दूसरों की बुराइयां कर देते हैं, बैक बाइटिंग कर देते हैं, बिचिंग कर लेते हैं। दूसरों से इतना नजदीक मत जाओ कि वो आपकी रिस्पेक्ट ही खो दें, कि वो आपसे इतने कंफर्टेबल हो जाए कि मैं इस इंसान को कुछ भी बोल दूं ये बुरा नहीं मानेगा। तो खुद के बिहेवियर पर भी आपको नियंत्रण रखना है कि आप खुद ही लोगों से गाली गलौज करके बातें कर रहे हो, कुछ सुना देते हो, जलील कर लेते हो, तो लोग आपके बारे में ऐसा परसेप्शन बना लेंगे और आपसे यही बिहेवियर करेंगे। अपनी पर्सनैलिटी को सशक्त रखो, एक अच्छी स्ट्रांग पर्सनैलिटी बनाओ, जेंटलमैन बनो, जेंटल वुमेन बनो। लोगों से मिसबिहेव मत करो, लोगों से बहुत नज़दीक जाके गलत सलत बातें, बुराइयां, इस टाइप की बातें मत करो। एक आइडेंटिटी ज़रूर बनाओ। नो नॉनसेंस पर्सन जो होते हैं ना, उनसे लोग थोड़ा सा दूर तो रहते हैं, लेकिन उनकी इज्जत बहुत करते हैं। उनसे कोई भी गलत बात करने से पहले दस बार सोचते हैं। उनको पता है कि रिजल्ट खराब होंगे, परिणाम खराब होंगे, इससे ऐसी बातें नहीं करता। ऐसी पर्सनैलिटी अपनी तैयार करो दोस्तों। लोग आपके प्रति कैजुअल ना हो जाए, ज्यादातर लोग, इस बात का आपको ध्यान रखना है। बस आज के लिए इतना ही कहना है। Thank you दोस्तों, ऑल द बेस्ट.